नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम बबलू वर्मा, Paper Hacker में आपका स्वागत है। आज देखेंगे BA first semester political science मतलब राजनीतिक विज्ञान के एमसीक्यू क्वेश्चनों को। आज जो रहने वाला है वो रहने वाला है अपना पार्ट नंबर सेकंड। फर्स्ट मैंने डाल रखा है, नहीं देखा है डिस्क्रिप्शन में देखो दे रखा है उसका लिंक, वहां जाके आप देख सकते हो, ठीक है। और बात करते हैं, यहाँ से आपको हंड्रेड परसेंट मिलने वाले हैं सारे के सारे क्वेश्चन। जिस किसी का एमसीक्यू क्वेश्चन पेपर हुआ है, ठीक है, Political science का, तो ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। यहाँ से हर क्वेश्चन देखने को मिलने वाला है आपके लिए। अगर सारे के सारे बहुत अच्छे प्रकार से आप पढ़ लेते हो तो एक भी क्वेश्चन आपका एग्जाम में बाहर नहीं जाने वाला है, ठीक है। बढ़ते हैं क्वेश्चनों की ओर। तो ये हमारा फर्स्ट नंबर सेकंड है, ठीक है, सेकंड है, ध्यान रखना। फर्स्ट डाल रखा है, नहीं देखा है उसका लिंक दे रखा है कहाँ पर, डिस्क्रिप्शन में। और जिस किसी को चाहिए पीडीएफ वो कहाँ डाउनलोड करेंगे भाई, वो करेंगे डिस्क्रिप्शन में। टेलीग्राम का मतलब इसका ही लिंक दे रखा होगा, ठीक है, साइट का, वहां जाके भी डाउनलोड कर सकते हैं और टेलीग्राम पे भी जाके डाउनलोड कर सकते हैं। और Paper Hacker W W W paper hacker dot com उसके अंदर जाओगे तो वहां से भी आप नोट्स मिल जाएंगे, वहां भी डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। और ऐप आपके लिए बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, वो भी डाउनलोड कर सकते हो। अगर ऐप के अनुसार पढ़ते हो तो ऐप के अनुसार पढ़ सकते हो, वरना आप नोट्स के अनुसार भी पढ़ सकते हो। दोनों प्रकार की सुविधाएं आपके लिए दी गई हैं, ठीक है। तो बढ़ते हैं अब क्वेश्चनों की ओर। हाँ तो भाई यूनिट नंबर फोर तक हमने देख रखा था, मैंने बताया था फोर यूनिट हम किसमें देखने वाले हैं, पार्ट नंबर फर्स्ट में देखने वाले हैं। तो पार्ट नंबर फर्स्ट हमारा कंप्लीट हो गया। अब देखेंगे फोर से लेकर एट तक, कितना एट तक इसमें देखने वाले हैं। ये पार्ट अपना होने वाला है सेकंड, कौन सा होने वाला है भाई, सेकंड पार्ट ये हमारा चलेगा, ठीक है। तो बढ़ते हैं unit number five. Unit number five अपनी यहाँ यहाँ से स्टार्ट होती है। फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने कुछ इस प्रकार से हो जाता है, दे रखा है तुम्हारा, संघीय सूची में कितने विषय सम्मिलित हैं। जो संघीय सूची है उसमें कितने विषय सम्मिलित हैं आपको बताना है। सत्तावन है, सत्तानवे है, छियासठ है, या फिर हो जाता है अपना कौन सा, एक सौ सात विषय हैं। राइट आंसर क्या होगा भाई, संघीय सूची में कितने विषय सम्मिलित हैं, तो जिन लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर बा सत्तानवे हो जाएगा, बिल्कुल राइट हो जाएगा। और राज्य सूची में कितने हैं भाई, छियासठ हैं, दोनों की तो आपको पता होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, देखा है राज्य सूची में कितने विषय सम्मिलित हैं। देखो अभी हमने क्या बताया था, संघ सूची में हो जाते हैं कितने नाइन्टी सेवन और संघ और राज्य सूची में कितने हो जाएंगे छियासठ। तो कौन सा होगा, सत्तानवे हो गया अपने किसमें, संघ सूची में, तो यहां पर हो जाएगा छियासठ, जो हो जाएगा राज्य सूची के अंतर्गत आ जाता है। आगे बढ़ते हैं, समवर्ती सूची में कितने विषय सम्मिलित किए गए हैं। अब इसमें विषय की बात कर रहा है तो विषय कितने हैं आपको बताना है, बिल्कुल समवर्ती सूची की बात यहां पर होती है, संघ सूची में सत्तानवे, राज्य सूची में छियासठ। अब यहां पर समवर्ती सूची में कितने विषय हैं, फटाफट इसका आंसर देगा छियासठ, सत्तानवे, सैंतालीस या फिर इक्यानवे। तो यहां पर राइट आंसर क्या होगा भाई, सैंतालीस हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सा हो जाएगा सैंतालीस। संघ सूची की बात करेंगे सैंतालीस, संघ सात, संघ संघ सात, संघ सात, याद रहेगा ना, बिल्कुल सैंतालीस। राज्य सूची में छियासठ, संघ सूची में कितने हो जाएंगे सत्तानवे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में प्रत्येक व्यक्ति को दोहरी नागरिकता प्राप्त है, सत्य है या फिर असत्य है?
भारत में प्रत्येक व्यक्ति को दोहरी नागरिकता प्राप्त है, सत्य है या फिर असत्य है? बिल्कुल असत्य है भाई, एकल नागरिकता प्राप्त है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, ये असत्य हो जाता है। आगे देखते हैं, मूल अधिकार न्याय योग्य होते हैं। क्या मूल अधिकार जो होते हैं वो न्याय योग्य होते हैं? ये बात सत्य है या फिर असत्य है? जो मूल अधिकार होते हैं वो न्याय योग्य होते हैं, बिल्कुल सही है, हमारा अधिकार होता है, ठीक है। तो बिल्कुल सही राइट आंसर क्या हो जाएगा, सा आ हो जाएगा, यहां पर सत्य हो जाएगा। मूल अधिकार जो होते हैं वो न्याय योग्य होते हैं। आगे देखते हैं, नीति निर्देशक तत्व न्याय योग्य होते हैं क्या? जो नीति निर्देशक तत्व होते हैं वो न्याय योग्य होते हैं या फिर नहीं होते हैं, सत्य या फिर असत्य? तो यहां पर राइट आंसर क्या होगा भाई? जो नीति निर्देशक तत्व होते हैं वो न्याय योग्य नहीं होते हैं, तो ये कैसा है, असत्य वाक्य है, ठीक है। तो देखो सिर्फ कौन से होते हैं, मूल जो होते हैं, मूल अधिकार जो होते हैं हमारे, वही हमारे मतलब न्याय के योग्य होते हैं, बाकी न्याय योग्य नहीं होते हैं। आगे देखते हैं, यहाँ रखा है तुम्हारा यूनिट, यहाँ पर सिक्स स्टार्ट हो जाती है भाई। यहाँ रखा है राष्ट्रपति और मंत्रिमंडल के बारे में यहाँ पर बात होंगी। तो बात करते हैं भारत के राष्ट्रपति को कौन चुनता है। भारत के राष्ट्रपति को कौन चुनता है? संसद के दोनों सदनों के सदस्य, संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य, संसद और राज्य की विधानसभाओं के सदस्य, संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य, राज्यों की विधानसभा तथा संघीय क्षेत्रों के विधानसभाओं के सदस्य। तो यहाँ पर राइट आंसर भी अपना क्या हो जाएगा, है ना, बिल्कुल। तो कौन सा राइट हो जाएगा? तो भारत के राष्ट्रपति को कौन चुनता है भाई? वह चुनता है संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य, राज्यों की विधानसभाएं तथा संघीय क्षेत्रों के विधानसभाओं के सदस्य यहाँ पर राष्ट्रपति को चुनते हैं। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन ये चौवन के अनुसार होता है, ठीक है। आगे देखते हैं अनुच्छेद चौवन, राष्ट्रपति पद के लिए उम्मीदवार की आयु कम से कम कितनी होनी चाहिए? 21, 25, 30 या फिर हो जाता है अपने 35। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा भाई? तो राष्ट्रपति के पद की उम्मीदवार के लिए आयु कितनी होनी चाहिए? राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, राज्यपाल, इन सबके कितनी होती है भाई? 35 होती है। कितनी होती है? 35, ठीक है। राज्यसभा के लिए 30, लोकसभा के लिए 25, ठीक है। और प्रधान के लिए जो गांव का प्रधान होता है ना, उसके लिए होती है 21 वर्ष। तो सबको मैंने बता दी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। राष्ट्रपति पर महाभियोग लगाने का अधिकार है किसको है? सर्वोच्च न्यायालय को, लोक लोकसभा अध्यक्ष को, संसद के दोनों सदनों को, या फिर प्रधानमंत्री को। तो यहां पर कौन सा राइट होगा भाई? बिल्कुल यहां कौन सा राइट होगा? तो देखो लोकसभा भी पारित कर सकती है, राज्यसभा भी पारित कर सकती है, तो सदनों के कौन से राज्यसभा और लोकसभा दोनों पारित कर सकते हैं। तो यहाँ पर राइट हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा, दोनों सदनों के सदस्य कर सकते हैं, ठीक है। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। संसद तीन चीजों से मिलकर बनी होती है, राष्ट्रपति, राज्यसभा और लोकसभा। तो रोज जो राज्यसभा लोकसभा रह गई उनमें से कोई भी पारित कर सकता है महाभियोग के लिए। आगे देखते हैं, कह रहा है राष्ट्रपति संसद के औपचारिक रूप से संघ की कार्यपालिका शक्ति निहित है, किसमें निहित है? कह रहा है जो भारतीय संविधान के औपचारिक रूप से संघ की कार्यपालिका शक्ति निहित होती है वह किसमें होती है? राष्ट्रपति में, प्रधानमंत्री में, मंत्रिमंडल में या फिर संसद में। तो यहाँ पर कौन सा राइट होगा भाई?
बिल्कुल। तो भारतीय भारतीय संविधान के औपचारिक रूप से संघ की कार्यपालिका शक्ति नहीं किसमें होती है? राष्ट्रपति में होती है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर आ हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, राष्ट्रपति राज्यसभा में कितने सदस्यों को मनोनीत करता है? राज्यसभा होती है किसमें कितने सदस्य होते हैं भाई? ढाई सौ होते हैं, जिसमें से दो सौ पैंतालीस वर्तमान में हो जाएंगे, है ना। बात करते हैं, यह कह रहा है कि राष्ट्रपति राज्यसभा में कितने सदस्यों को मनोनीत करता है? तो बारह सदस्यों को मनोनीत करता है। कितने? बारह सदस्यों को मनोनीत करता है। आगे देखते हैं, लोकसभा में दो को करता है। अब यहाँ पर किसकी बात आई है? राज्यसभा की बात है, बिल्कुल सही है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है भारत के राष्ट्रपति को पद से हटाने की विधि क्या है? जो भारत के राष्ट्रपति को पद से हटाने की विधि है वह कौन सी है, आपको बताना है। कह रहा है तुम्हारा अविश्वास प्रस्ताव द्वारा, महाभियोग द्वारा, न्यायिक प्रक्रिया द्वारा या फिर जनमत संग्रह के द्वारा। तो किसके द्वारा राष्ट्रपति को हटा सकते हैं भाई? महाभियोग के द्वारा हटा सकते हैं। राइट आंसर ऑप्शन नंबर बा होना चाहिए यहाँ पर। नेक्स्ट बढ़ते हैं, भारत के उपराष्ट्रपति का चुनाव कौन करता है भाई? भारत के उपराष्ट्रपति का चुनाव किसके द्वारा होता है? पैंसठ के द्वारा। दे रखा है कि भारत के उपराष्ट्रपति का चुनाव कौन करता है, तो राज्यसभा, संसद के दोनों सदनों के सदस्य, संसद एवं राज्य की विधानसभाएं, या फिर संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य। तो यहाँ पर कौन सा राइट होगा? राज्य उपराष्ट्रपति की यहाँ पर बात हो रही है ना, सॉरी उपराष्ट्रपति की, हाँ ठीक है पैंसठ ही होगा, ठीक है। तो बात करते हैं बात करते हैं भारत के उपराष्ट्रपति का चुनाव कौन करता है, तो पहले कौन थे? राधाकृष्णन थे उपराष्ट्रपति। तो बात करते हैं कौन करता है, यहां पर देखिएगा, बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर आ चुका है सभी लोगों के भाई। संसद के कहां गए? संसद के दोनों सदनों के सदस्य करते हैं। कौन? संसद के दोनों सदनों के सदस्य करते हैं उपराष्ट्रपति का चुनाव। आगे देखते हैं नेक्स्ट रखा है तुम्हारा, भारत के राष्ट्रपति की संकटकालीन शक्तियां कितने प्रकार की होती हैं? तो भारत के राष्ट्रपति की जो संकटकालीन शक्तियां होती हैं वो कितने प्रकार की होती हैं? एक होता है राज्य आपातकाल, एक होता है राष्ट्र आपातकाल और एक होता है वित्तीय आपातकाल, है ना। तीन सौ छप्पन प्रजा क्षमा मांग रही है, मतलब क्या हो जाएगी? राज्य की मांगेगी, तो तीन सौ छप्पन जो हो जाएगा वो राज्य के अंतर्गत होगा, ठीक है। और तीन सौ साठ जो होता है वो वित्त के अंतर्गत होता है। एक मुझे याद नहीं रहा है, ठीक है, तीन सौ तिरपन है ऐसे कुछ है, वो होता है राष्ट्र के अनुसार। तो तीन शक्तियां होती हैं, तीन प्रकार की शक्तियां होती हैं। तो राइट आंसर आएगा ऑप्शन नंबर सा। आगे बढ़ते हैं, महाभियोग किसके द्वारा, किसके विरुद्ध लगाया जा सकता है? जो महाभियोग होता है वह किसके विरुद्ध लगाया जा सकता है, यहां पर आपको बताना है। राष्ट्र प्रधानमंत्री या फिर उपराष्ट्रपति, राष्ट्रपति, सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के लिए, किसके लिए लगाया जाता है आपको बताना है, बिल्कुल। तो अभी हमने देखा था कौन हो जाएगा भाई, यहां पर हो जाएंगे प्रधान, sorry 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 भाई, राष्ट्रपति के लिए लगाया जाएगा, ठीक है। महाभियोग किसके लिए? राष्ट्रपति के द्वारा लगाया जाता है, ठीक है। राष्ट्रपति के राष्ट्रपति के विरुद्ध लगाया जाता है, हटाने के लिए लगाया जाता है। यहाँ निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिएगा। राष्ट्रपति पहला दे रखा है अपना, ठीक है, पहला दे रखा है, पहले रखा है राष्ट्रपति का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है?
तो कितने वर्ष का होता है भाई? पांच वर्ष का होता है। कितने? पांच वर्ष का कार्यकाल होता है। आगे दे रखा है सेकंड क्वेश्चन, सेकंड क्वेश्चन को देखना है, थोड़ा सा बड़ा करते हैं इसके लिए, हो जाएगा क्या? बिल्कुल हो जाएगा भाई। कह रहा है देश में आपातकाल की घोषणा कौन करता है? तो आपातकाल की घोषणा कौन करेगा? कितने प्रकार से? तीन प्रकार से, राज्य, संघ और वित्तीय। तो यहां पर कौन सा जाएगा? राष्ट्रपति करता है। आगे बढ़ते हैं, भारतीय सुरक्षा सेनाओं का मुख्य सेनापति कौन होता है? जो भारतीय सुरक्षा सेनाओं का मुख्य सेनापति कौन होता है भाई? ये भी अपना राष्ट्रपति ही होता है। आगे देखिएगा, यहां रखा है मंत्रिमंडल का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? जो मंत्रिमंडल का कार्यकाल होता है वह कितने वर्ष का होता है? ये भी पांच वर्ष का होता है, ठीक है। सिर्फ दो, एक होता है विधान परिषद और एक होता है राज्यसभा। इन दो का कार्य बस छह वर्ष का होता है, बाकी सबका कितने वर्ष का? पांच वर्ष का होता है, ठीक है। तो बात करते हैं मंत्रिपरिषद में किस श्रेणी के मंत्री होते हैं, मंत्री परिषद में किस श्रेणी के मंत्री होते हैं, यहां पर आपको बताना था। तो किस प्रकार के होते हैं? कैबिनेट स्तर के होते हैं। किसके? कैबिनेट स्तर के भाई साहब होते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन अपना कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा, थोड़ा सा मुझे कुछ गड़बड़ लग रहा है, बिल्कुल सही गड़बड़ लगा था, सही कर दिया, ठीक है। बात करते हैं राष्ट्रपति पद के रिक्त होने पर उस पद का निर्वाचन कितने समय के अंदर निर्वा निर्वार्य है, अनिवार्य है, ठीक है। यहाँ देखा राष्ट्रपति पद के रिक्त होने पर, राष्ट्रपति अगर ना है अपने पद पर तो उस पद के निर्वाचन करते निर्वाचन करने समय कि निर्वाचन कितने समय के अंदर अनिवार्य होता है, तो कितने समय के लिए होता है बताना है। तो ये होता है भाई छह माह के अंदर राष्ट्रपति को चुनना ही चुनना है, ठीक है। तो यहाँ पर छह माह हो जाएगा। आगे देखा है भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? तो भारत के जो प्रथम राष्ट्रपति हो जाते हैं वो कौन थे भाई? राजेंद्र प्रसाद थे। कौन? राजेंद्र प्रसाद हो जाते हैं। और वर्तमान वाले का नाम लिख दीजिएगा फटाफट कमेंट में कौन है, ठीक है। राष्ट्रपति कौन है वो फटाफट कहाँ लिखना है भाई? नीचे लिखना है। कौन हो जाते हैं? राजनाथ सिंह है। फिर देखा है तुम्हारा प्रधानमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? प्रधानमंत्री की नियुक्ति कौन करता है भाई? राष्ट्रपति के द्वारा प्रधानमंत्री की नियुक्ति की जाती है। आगे देखते हैं प्रधानमंत्री किसके प्रति उत्तरदायी होता है? जो प्रधानमंत्री होता है वो किसके प्रति उत्तरदायी होता है? जो प्रधानमंत्री होता है वो लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होता है। अब कहोगे राज्यसभा के प्रति उत्तरदायी कौन होता है? तो राज्यसभा के अंतर्गत उपराष्ट्रपति चुना जाता है। कौन? उपराष्ट्रपति चुना जाता है, इसीलिए ये इसके अंतर्गत आता है। बात करते हैं मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है? तो मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है भाई? राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है, ठीक है। आगे देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन तुम्हारा रखा है कि राजनीतिक भवन की आधारशिला किसे कहा जाता है? जो राजनीतिक भवन है उसकी आधारशिला किसे कहा जाता है? तो वह कहा जाता है मंत्री परिषद को। किसको? मंत्री परिषद को भाई कहा जाता है। राजनीतिक भवन की आधारशिला किसे कहा जाता है? मंत्री परिषद को कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं, राष्ट्रपति राज्यसभा में कितने सदस्यों को मनोनीत करता है?
जो राष्ट्रपति होता है वो राज्यसभा में कितने सदस्यों को मनोनीत करता है भाई? तो वह करता है, अभी हमने देखा था राज्यसभा में करता है कितने, बारह सदस्यों को, और लोकसभा में कितने को करता है, लोकसभा में करता है दो लोगों के लिए। बात करते हैं यहाँ पर देखिएगा, राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति की अनुपस्थिति में राष्ट्रपति पद कौन संभालता है? राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति की अनुपस्थिति में, सॉरी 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 राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति, अच्छा दोनों हैं, दोनों की अनुपस्थिति है। देखिएगा, राष्ट्रपति की अनुपस्थिति और उपराष्ट्रपति की अनुपस्थिति में राष्ट्रपति पद कौन संभालता है? तो वह कौन संभालेगा? सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश संभालता है। अगर राष्ट्रपति नहीं है तो उपराष्ट्रपति संभालेगा, अब जब दोनों ही नहीं है तो कौन संभालेगा? सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश उस पद को संभालेगा। ठीक है, आगे देखते हैं, यहां दे रखा है संसद से रिलेटेड, संसद, लोकसभा और राज्यसभा की यहां पर बात होने वाली है। संसद के अनुसार संसद किससे मिलकर बनी होती है? लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति। राष्ट्रपति प्रधानमंत्री हमने देख लिया इसमें, अब हम क्या देखेंगे? लोकसभा और राज्यसभा को देखेंगे। तो पहला दे रखा है लोकसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या हो सकती है। तो लोकसभा के पहले कौन थे? अयंगर जी थे। कौन थे? अयंगर जी थे। ठीक है, तो यहां पर बताना है, यहां पर बताना है कौन है? भोसले जी हैं। ठीक है, कौन है? सॉरी, इस समय कौन है लोकसभा के अध्यक्ष? लोकसभा का अध्यक्ष मेरे को भी याद नहीं है, नाम तो याद था मगर अभी याद नहीं आ रहा है। ठीक है, कोई बात नहीं, अभी याद नहीं आ रहा है, अरे यार कोई बात नहीं, ठीक है, फिर देख लेंगे। आप कमेंट बॉक्स में से लिख दीजिएगा, ठीक है, जो कि आपके लिए भी याद हो जाए, सर्च मार लेना। लोकसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी होती है? अधिकतम की बात कर रहा है तो वो कितनी होती है भाई? ऑप्शन नंबर बा हो जाएगा पांच सौ बावन होती है। वैसे कितनी वर्तमान में? पांच सौ पैंतालीस है। आगे बात करते हैं, ये सही है ना, दो हज़ार बाईस के अनुसार लोकसभा की, हाँ अधिकतम तो इतनी ही है, ठीक है, अधिकतम कितनी है? इतनी ही है। अच्छा देख लेंगे, ठीक है, देख लेंगे, इसका कुछ मुझे कंफर्म नहीं है। चलो राइट आंसर यही लगा देना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, यही होगा। अगर जो भी लद्दाख और वो अलग अलग हुए हैं तो उसमें कुछ प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक है, इसके बारे में कुछ कंफर्म नहीं मुझे, चलो देख लेते हैं इसके बारे में नया अपडेट देख लेना, ठीक है, कि लोकसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी होती है। अधिकतम तो पाँच सौ बावन ही होगी, ठीक है, और जो होंगे उसकी अलग होगी। तो बात करते हैं वर्तमान तो अलग होगी क्योंकि ये तो पुरानी तो ही होगी, ठीक है। तो बात करते हैं लोकसभा की सदस्यता, लोकसभा की सदस्यता के लिए न्यूनतम निर्धारित आयु कितनी है? तो हमने कितनी देखी थी लोकसभा के लिए भाई? पच्चीस वर्ष देखी थी। राज्यसभा के लिए तीस वर्ष देखी थी, और ग्राम सेवक के लिए इक्कीस वर्ष देखी थी, है ना, जो ग्राम जो ग्राम प्रधान होते हैं इनके लिए इक्कीस वर्ष हो जाती है, और शादी के लिए भी इक्कीस वर्ष, ठीक है। तो बात करते हैं यहाँ पर जो पैंतीस वर्ष है उपराष्ट्रपति, राष्ट्रपति, है ना, और अपने कौन, राज्यपाल जी की हो जाती है इकतीस वर्ष। तो इन सबके हमने देख ली। आगे बढ़ते हैं, लोकसभा के लिए मतदान की न्यूनतम आयु कितनी है? तो लोकसभा के मतदान के लिए न्यूनतम आयु कितनी हो जाएगी भाई?
सॉरी पच्चीस वर्ष हो जाएगी ना। लोकसभा की सदस्यता के लिए न्यूनतम आयु कितनी है? पच्चीस, तो ये भी कितनी हो जाएगी? पच्चीस वर्ष हो जाएगी। आगे बढ़ते हैं, राज्यसभा की सदस्यता के लिए न्यूनतम आयु निर्धारित की गई है, कितनी की गई है भाई? अभी हमने देखी थी लोकसभा की पच्चीस वर्ष होती है और राज्यसभा की कितनी होती है? तीस वर्ष होती है। आगे देखते हैं, संघीय कार्यपालिका किसके प्रति उत्तरदायी होती है? जो संघीय कार्यपालिका होती है वह किसके प्रति उत्तरदायी होती है, ये आपको देखना है। प्रधानमंत्री के प्रति, राष्ट्रपति के प्रति, लोकसभा के प्रति, संसद के दोनों सदनों के प्रति। तो यहां पर कौन सा बिल्कुल राइट आंसर भी अपना रह जाएगा, ठीक है, बताइएगा भाई, बिल्कुल सही। देखो संघीय कार्यपालिका के प्रति किसके प्रति उत्तरदायी होती है? संघीय कार्यपालिका, इसको ध्यान रखना। जो संघीय कार्यपालिका होती है वो किसके? लोकसभा के प्रति होती है। किसके? लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है। अब क्वेश्चन पढ़ लीजिएगा, यहाँ पर दे रखा है कि सामान्य बजट संसद के संसद में प्रस्तुत किया जाता है। जो सामान्य बजट होता है वो संसद में प्रस्तुत किया जाता है किसके लिए? प्रधानमंत्री द्वारा, राष्ट्रपति द्वारा, लोकसभा अध्यक्ष द्वारा या फिर वित्त मंत्री द्वारा। जो सामान्य बजट होता है वो संसद में प्रस्तुत किया जाता है, किसके द्वारा प्रस्तुत प्रस्तुत किया जाता है, यहां पर आपको बताना था भाई। अब जो सामान्य बजट होगा वो कौन प्रस्तुत करेगा संसद में? आपने देखा होगा कौन प्रेरित करता है भाई, फरवरी में वो करते हैं वित्त मंत्री। कौन है इस समय वो आपको कमेंट बॉक्स में लिख देना है ना। आगे देखते हैं, थोड़ा छोटा करते हैं, बहुत बड़ा दिख रहा है मुझे तो, ठीक है। अगले देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष कौन होता है? जो राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष होता है वह कौन होता है, आपको बताना है। राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री या फिर लोकसभा अध्यक्ष हो जाएगा। तो राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष होता है वो कौन होता है? उपराष्ट्रपति होता है। कौन सा राइट हो जाएगा भाई? बा यहां पर बिल्कुल राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, लोकसभा का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो हमने बताया था विधान परिषद और राज्यसभा का सिर्फ छह वर्ष होता है, बाकी सबका पांच वर्ष होता है। तो लोकसभा का कार्यकाल कितना हो जाएगा? पांच वर्ष का हो जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है। अभी हमने बताया था राज्यसभा और विधान परिषद का कितना होता है? छह वर्ष होता है। तो राज्यसभा का सदस्यों का कार्यकाल कितना होगा? छह वर्ष हो जाएगा। राइट आंसर ऑप्शन नंबर आ हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, निम्न प्रश्नों के उत्तर दीजिएगा। फर्स्ट दे रखा है कि किसी भी अधिनियम को कानून बनाने के लिए किसी सदन की स्वीकृति आवश्यक है। किस सदन की, सॉरी, किस सदन की स्वीकृति आवश्यक होती है? तो यहां पर बताना है किसी भी अधिनियम को कानून बनाने के लिए किस सदन की स्वीकृति आवश्यक होती है। तो भाई दोनों सदनों तथा राष्ट्रपति की जो स, जो सहमति होती है वह आवश्यक होती है। लोकसभा और राज्यसभा और राष्ट्रपति के द्वारा संसद से कानून क्या होता है? पास होता है। तो इनकी सबकी स्वीकृति बहुत इंपॉर्टेंट होती है। बात करते हैं यहाँ पर विधेयक संसद के किस सदन में प्रस्तुत होते हैं। जो विधेयक होते हैं वो संसद के किस सदन में प्रस्तुत होते हैं, सबसे पहले किसके द्वारा? तो विधेयक संसद के किसी भी सदन में प्रस्तुत हो सकता है। तो विधेयक को किसी भी सदन में, चाहे राज्यसभा में दे दो चाहे लोकसभा में दे दो, किसी भी सदन में हम दे सकते हैं। देख लीजिए, बात करते हैं यहाँ पर कि धन विधेयक किस सदन में प्रस्तुत होते हैं। जो धन विधेयक होते हैं वो किस सदन में प्रस्तुत होते हैं? तो धन विधेयक जो होते हैं केवल लोकसभा में होते हैं। किसमें? केवल लोकसभा में प्रस्तुत होते हैं धन विधेयक। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई कि धन विधेयक जो होते हैं वो किस सदन में प्रस्तुत होते हैं? तो केवल लोकसभा में प्रस्तुत किए जाते हैं। आगे देखते हैं, राज्यसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी होती है? तो मैंने बताया था ढाई सौ होती है। कितनी? ढाई सौ होती है। आगे बढ़ते हैं, देखा है राज्यपाल का पदेन सभापति कौन होता है? जो राज्यसभा होती है उसका पदेन सभापति कौन होता है? तो उससे पहले देखा था कि भारत का कौन होगा भाई, उपराष्ट्रपति हो जाएगा, है ना। पहले कौन थे? राधाकृष्णन थे। आगे बढ़ते हैं, संसद के दोनों सदनों के संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? तो संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? तो वह करता है लोकसभा का अध्यक्ष। कौन करता है भाई? लोकसभा का अध्यक्ष करता है। संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक, संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? दोनों सदनों की कौन करेगा? ये लोकसभा के अध्यक्ष करते हैं। कौन करते हैं भाई? लोकसभा के अध्यक्ष करते हैं। आगे बढ़ते हैं, ध्यान रखना बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये भी क्वेश्चन कि संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? लोकसभा का अध्यक्ष करता है। कौन करता है? लोकसभा का अध्यक्ष करता है। आगे देखा है लोकसभा का अध्यक्षता कौन करता है? लोकसभा की अध्यक्षता कौन करता है? तो लोकसभा की जो अध्यक्षता करता है वो करता है लोकसभा का स्पीकर। आपने सुने होंगे स्पीकर जो होते हैं वो किसके किसमें होते हैं? लोकसभा के अंतर्गत होते हैं, ठीक है। तो बात करते हैं आगे, अध्यक्षता कौन करेगा? स्पीकर करेगा। फिर देखा है तुम्हारा कोई विधेयक वित्त विधेयक अथवा अथवा है अथवा नहीं, इसका निर्णय कौन करता है? कोई विधेयक वित्त विधेयक है या फिर नहीं, इसका निर्णय कौन करता है? तो सबसे पहले किसके पास भेजेंगे? तो वह हो जाएगा कौन? लोकसभा का अध्यक्ष ही होता है, ठीक है। यही निर्णय लेता है कि धन वह वित्त विधेयक या धन विधेयक है या फिर नहीं है। आगे देखते हैं, संसद में सामान्य बजट कौन प्रस्तुत करता है? जो संसद में सामान्य बजट जो होता है वो कौन प्रस्तुत करता है? आपने देखा होगा वित्त मंत्री करता है, सीतारमण, है ना, बिल्कुल सही। तो कौन कर रही थी इस बार आपने देखा ही था। आगे देखते हैं, यहां दे रखा है तुम्हारा थर्ड, राज्य सरकार एवं विधानसभा की बात हो रही, राज्य सरकार एवं विधानसभा की यहां पर बात होगी। तो फर्स्ट क्वेश्चन रखा है राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? तो राज्यपाल की नियुक्ति उम्र कितनी होती है? पांच वर्ष के लिए, और उम्र वैसे कितनी होती है? पैंतीस वर्ष जैसे होती है अपने राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति की। तो राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति ही करता है, और जब चाहे इसे हटा भी सकता है। आगे बढ़ते हैं, राज्यपाल को पद से हटाया जा सकता है राष्ट्रपति द्वारा, प्रधानमंत्री, संसद, मुख्यमंत्री द्वारा। तो भाई कौन? अभी हमने बताया था कि जो चुनेगा वही इसे हटा भी सकता है, तो राष्ट्रपति के द्वारा इसे जब चाहे तब वह हटा सकता है। आगे बढ़ते हैं, राज्यपाल का कार्यकाल है कितना? पांच वर्ष, छह वर्ष, चार वर्ष या फिर दो वर्ष। तो राज्यपाल का कार्यकाल कितना होता है? पांच वर्ष का होता है। कितना? पांच वर्ष का होता है। आगे देखते हैं, राज्यपाल पूर्ण रूप से उत्तरदायी होता है राष्ट्रपति के प्रति, प्रधानमंत्री के प्रति, या फिर रखा है संसद के प्रति, उपराष्ट्रपति के प्रति। तो राज्यपाल जो होता है पूर्ण रूप से उत्तरदायी होता है किसके? राष्ट्रपति के प्रति, जब चाहे हटा ले, जब चाहे लगा ले, है ना, बिल्कुल सही है। तो ये राष्ट्रपति के प्रति उत्तरदायी होता है। आगे देखते हैं फाइव, राज्यपाल द्वारा जारी किए अध्यादेश को बाद में किसकी स्वीकृति की आवश्यकता होती है? राज्यपाल द्वारा जारी किए अध्यादेश को बाद में किसकी स्वीकृति की आवश्यकता होती है? प्रधानमंत्री, संसद, याद रखा है विधानमंडल, उच्च न्यायालय की। तो यहाँ पर कौन सा राइट हो जाएगा? बिल्कुल सही है। तो किसका हो जाएगा? राज्यपाल द्वारा जारी किए गए अध्यादेशों को बाद में किसकी स्वीकृति की आवश्यकता होती है? तो विधानमंडल की होती है। किसके? विधानमंडल की स्वीकृति की आवश्यकता होती है। आगे देखते हैं संघ सूची में कितने विषय हैं, आपको बताना है। संघ सूची में कितने विषय हैं, तो अभी हमने देखा था कितने हैं भाई, 97 विषय हो जाएंगे। कितने? 97 विषय हो जाएंगे, इससे पहले हमने देख रखा है। बात करते हैं संविधान के अंतर्गत राज्य सूची में विषय हैं। अब राज्य सूची के अंतर्गत आ गए तो राज्य सूची में कितने होते हैं? छियासठ विषय होते हैं। और अपना जो हो जाता है और समवर्ती सूची में कितने होते हैं? सैंतालीस विषय हैं। ठीक है, इन सबको याद रखना है। आगे देखते हैं समवर्ती सूची में उल्लिखित विषयों पर किसका क्षेत्राधिकार है। जो समवर्ती सूची में उल्लिखित विषयों पर किसका क्षेत्राधिकार है वो आपको यहाँ पर बताना है। केंद्र सरकार का, राज्य सरकार का, और बात दोनों का, इनमें से कोई नहीं। तो समवर्ती सूची में उल्लेखनीय विषयों पर किसका क्षेत्राधिकार हो जाता है तो वो आपको यहाँ पर बताना है ना। तो किसका हो जाएगा भाई? आ और बा दोनों का हो जाएगा, केंद्र सरकार और राज्य सरकार दोनों का होता है। बिल्कुल सही है, क्योंकि राज्य संघ सूची किसके अंतर्गत आ गई? केंद्र के अंतर्गत आ गई, केंद्र सरकार के। और बात करते हैं समवर्ती सूची किसके अंतर्गत, सॉरी राज्य सूची किसके? राज्य के अंतर्गत। और समवर्ती सूची मतलब दोनों के अंतर्गत, ठीक है, और बा दोनों हो जाएगा। आगे देखा है निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिएगा। कह रहा है विधानमंडल का सत्र ना होने की स्थिति में राज्य के अध्यादेश पारित करने का अधिकार किसे है? कह रहा है विधानमंडल का सत्र ना हो, विधानमंडल का सत्र नहीं होता है और इस स्थिति में राज्य के अध्यादेश पारित करने का अधिकार किसको होगा? तो वह हो जाएगा राज्यपाल के लिए। किसके लिए? राज्यपाल को यह अधिकार होता है। आगे देखा है उत्तर प्रदेश विधान परिषद, उत्तर प्रदेश विधान परिषद के राज्यपाल द्वारा मनोनीत किए गए सदस्यों की संख्या कितनी है, ये आपको बताना है। तो विधान परिषद में किस पे? विधान परिषद में राज्यपाल द्वारा मनोनीत किए गए सदस्यों की संख्या कितनी है भाई? बारह हो जाती है। कितने? बारह सदस्यों को राज्यपाल के द्वारा चुना जाता है विधान परिषद में। आगे देखते हैं राज्य के मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? राज्य के मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करेगा भाई? राज्यपाल करता है। कौन करता है? राज्यपाल करता है। आगे रखा है कि सरकारी आयोग किससे संबंधित था? सरकारी जो आयोग था, सरकारिया सॉरी सरकारिया आयोग जो था वो किससे संबंधित था? तो केंद्र राज्य के संबंध से था। केंद्र राज्य संबंध से संबंधित था सरकारिया आयोग। क्या सरकारिया आयोग किससे संबंधित था? केंद्र राज्य दोनों से संबंधित था। आगे बढ़ते हैं, समवर्ती सूची के किसी विषय पर विवाद की स्थिति उत्पन्न होने पर किसका निर्णय मान्य होगा? कह रहा है समवर्ती सूची के किसी विषय पर विवाद की स्थिति उत्पन्न होने पर किसका निर्णय मान्य होगा? तो वह हो जाएगा केंद्र का निर्णय मान्य होता है। किसके? केंद्र का निर्णय मान्य होता है। समवर्ती सूची के किसी विषय या विवाद की स्थिति में उत्पन्न होने पर किसका निर्णय मान्य होगा? तो समवर्ती सूची में अगर ये हो जाता है तो केंद्र का निर्णय क्या होगा? मान्य होगा, ठीक है, राज्य का नहीं होगा। बात करते हैं केंद्र तथा राज्यों के मध्य करों का विभाजन कौन करता है? केंद्र व राज्यों के मध्य करों का विभाजन कौन करता है? तो ये करता है वित्त आयोग करेगा। कौन करेगा? वित्त आयोग विभाजन करता है। आगे देखते हैं तुम्हारा, ये देखा है भारत में राज्यों की संख्या लिखिएगा तो भारत में कितने राज्य हैं, इनकी संख्या अब वर्तमान में कितनी है? 28 राज्य हैं और 8 केंद्र शासित प्रदेश हो जाते हैं। कितने? 28 राज्य हैं और 8 केंद्र शासित प्रदेश अपने हो जाते हैं। बात करते हैं वर्तमान की बात करते हैं, मंत्री परिषद का अध्यक्ष कौन होता है? जो मंत्री परिषद होता है उसका अध्यक्ष कौन होता है? तो उसका अध्यक्ष होता है भी प्रधानमंत्री, ठीक है। मंत्री परिषद का अध्यक्ष कौन होता है? तो वह होता है कौन? प्रधानमंत्री होता है। आगे बढ़ते हैं अपने भारत के राज्य किस में द्विसदनात्मक व्यवस्था है? भारत के किस राज्य में द्विसदनात्मक व्यवस्था है? तो वह बन जाती है उत्तर प्रदेश में द्विसदनात्मक व्यवस्था हो जाती है, ठीक है। विधान परिषद की बात हो रही, वही द्विसदनात्मक व्यवस्था की बात यहाँ पर हो जाती है। तो बात करते हैं, ये दे रखा है तुम्हारा यूनिट है अपना कौन सा, सातवां, ठीक है। मैं भी थक गया बोलते बोलते, कोई बात नहीं, अगले बढ़ते हैं। रखा है वन, इसमें क्या दे रखा होगा? सर्वोच्च न्यायालय के बारे में बताया गया होगा। किसके? सर्वोच्च न्यायालय के बारे में इसमें यूनिट में हम देखने वाले हैं किन से क्वेश्चन हमारे एग्जाम में कौन कौन से बन सकते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन थोड़ा सा रिलैक्स करते हैं ना, बिल्कुल अब करते हैं। फिर देखा फर्स्ट, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश की सेवा निवृत्ति आयु क्या है? तो सर्वोच्च न्यायालय के जो न्यायाधीश होते हैं उनकी सेवा निवृत्ति आयु क्या होती है? साठ, बासठ या फिर अपनी हो जाएगी अट्ठावन, पैंसठ। तो यहाँ पर कौन सा हो जाएगा? कौन सा हो जाएगा भाई? बहुत ही अच्छा, बिल्कुल सभी लोग अच्छा खेल गए हैं ना। पैंसठ वर्ष हो जाएगी, कितनी? पैंसठ वर्ष हो जाएगी। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश की सेवानिवृत्ति आयु कितनी होती है? पैंसठ वर्ष होती है। आगे बढ़ते हैं, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति की जाती है। जो सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश होते हैं उनकी नियुक्ति की जाती है, किसके द्वारा की जाती है? यहां पर आपको देना देखना है, ठीक है, बिल्कुल सही। तो किसके द्वारा? राष्ट्रपति द्वारा, संसद द्वारा, मुख्य न्यायाधीश द्वारा या फिर प्रधानमंत्री के द्वारा। तो सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति की जाती है किसके द्वारा भाई? राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। आगे बढ़ते हैं, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश की न्यायाधीश को अपदस्थ करने का अधिकार किसे है? मतलब अपदस्थ करने का अधिकार, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को अपदस्थ करने का अधिकार किसे है? राष्ट्रपति को, प्रधानमंत्री को, मुख्य न्यायाधीश को या फिर संसद को। तो यहां पर कौन सा राइट होगा?
ध्यान से देना भाई। यहाँ देखा सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के पदस्थ करने का अधिकार किसको है? ये हो जाता है संसद को। किसे? संसद को है। सिर्फ राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति को ही हटा सकता है, बाकी संसद छोड़ दो। बात करते हैं सर्वोच्च न्यायालय मूल अधिकारों की रक्षा के लिए जो पांच प्रकार के खेल जारी करता है उनमें उसमें सबसे महत्वपूर्ण, सॉरी लेख की बात हो रही, ठीक है, लेख जारी करता है, मैं खेल कह रहा हूँ, कोई बात नहीं, उल्टा कर दिया, ठीक है। तो बात करते हैं सर्वोच्च न्यायालय मूल अधिकारों की रक्षा के लिए जो पांच प्रकार के लेख जारी करता है उनमें सबसे महत्वपूर्ण लेख कौन सा है आपको बताना है। परमादेश, प्रतिषेध, बंदी प्रत्यक्षीकरण या फिर हो जाएगा अधिकार पुच्छा। तो यहां पर राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा भाई? बिल्कुल सही है। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? बंदी प्रत्यक्षीकरण हो जाएगा। महत्वपूर्ण लेख कौन सा है? बंदी प्रत्यक्षीकरण हो जाएगा, ठीक है। एक बार एग्जाम में जाने से पहले इन सब क्वेश्चन को पढ़ लीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट, सिर्फ देख लीजिएगा, ठीक है, तो आपके माइंड में फिक्स हो जाएंगे। बात करते हैं आगे की ओर, ठीक है। हाँ तो फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर हमारा भाई क्या रहने वाला है, यहाँ पर जाएगा बंदी प्रत्यक्षीकरण। नेक्स्ट क्वेश्चन फाइव कह रहा तुम्हारा, यदि राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों के पद रिक्त हों तो ऐसी स्थिति में राष्ट्रपति पद के कर्तव्यों का निर्वहन कौन करता है? ये आपको बताना है। लोकसभा अध्यक्ष या फिर भारत का प्रधानमंत्री, सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश या फिर राज्यपाल करता है। तो यहाँ पर राइट आंसर भी अपना कौन हो जाएगा? सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश करता है। आगे बढ़ते हैं, भारत का सर्वोच्च न्यायालय कहाँ स्थित है? तो नई दिल्ली में, चेन्नई में, मुंबई में या फिर बेंगलोर में। तो भारत का जो सर्वोच्च न्यायालय स्थित है भाई सभी को पता होगी कहाँ होगी, नई दिल्ली में स्थित है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, संविधान की रक्षा की जिम्मेदारी किसकी है? संविधान के रक्षा की जिम्मेदारी किसकी है? राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, स्पीकर या फिर सर्वोच्च न्यायालय की। तो किसको जाती है भाई? संविधान की रक्षा की जिम्मेदारी किसको है? सर्वोच्च न्यायालय को है। किसे? सर्वोच्च न्यायालय को है। ना तो राष्ट्रपति को, ना तो प्रधानमंत्री को, ना तो स्पीकर को, किसे है? सर्वोच्च न्यायालय को है। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर देना है, ठीक है, देखना है। तो फर्स्ट क्वेश्चन रखा है तुम्हारा, भारत के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है भाई? हमने देखा था ऊपर, भारत के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति जी करते हैं। आगे देता है केंद्र व राज्य के बीच विवाद, राज्यों के मध्य विवाद, केंद्र व राज्यों के बीच विवाद, राज्य के मध्य विवाद, मौलिक अधिकारों की रक्षा, यह सर्वोच्च न्यायालय के किस अधिकारी क्षेत्र में आते हैं? तो ये आते हैं प्रारंभिक क्षेत्राधिकार के अंतर्गत आते हैं। किसके? प्रारंभिक क्षेत्राधिकार के अंतर्गत आते हैं। आगे देखा है सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय किससे, किस पर आधारित होते हैं? तो सर्वोच्च न्यायालय के जो निर्णय होते हैं वह किस पर आधारित होते हैं? तो वह हो जाते हैं बहुमत पर आधारित होते हैं। सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय जो होते हैं वह बहुमत पर आधारित होते हैं। आगे देखता है संवैधानिक प्रश्नों की सुनवाई किसने आ, कितने न्यायाधीश करते हैं? जो संवैधानिक प्रश्नों की जो सुनवाई होती है वो कितने न्यायाधीश करते हैं? तो वे करते हैं कम से कम पांच न्यायाधीश करते हैं। आपको पता है जो हमारा आ, जो कौन सी आई थी?
अयोध्या वाला कांड जो हुआ था ना, जो मंदिर है ना अयोध्या वाला, उसके लिए पांच जजों की नियुक्ति की गई थी, आपको तो पता ही होगा इसके बारे में। तो संवैधानिक प्रश्नों की जो सुनवाई होती है उसमें कितने न्यायाधीश करते हैं? कम से कम पांच न्यायाधीश करते हैं, कम से कम, ज्यादा तो काफी हो जाएंगे। बात करते हैं लोकतंत्र में किस प्रकार के न्यायालय की आवश्यकता होती है। तो लोकतंत्र में किस प्रकार के न्यायालय की आवश्यकता होती है? तो ये स्वतंत्र तथा निष्पक्ष प्रकार के आवश्यक न्यायालय की आवश्यकता होती है। तो लोकतंत्र के किस प्रकार के न्यायालय की आवश्यकता होती है? तो लोकतंत्र लोकतंत्र में स्वतंत्र तथा निष्पक्ष प्रकार के न्यायालय की आवश्यकता होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, किसी शासन की श्रेष्ठता जांचने के लिए उसके न्याय व्यवस्था की निपुणता से बढ़कर कोई अन्य कसौटी नहीं है, यह कथन किसका है आपको बताना है। तो किसी शासन की श्रेष्ठता जांचने के लिए उसकी न्याय व्यवस्था की गुणवत्ता से बढ़कर कोई न्याय कसौटी, कोई अन्य कसौटी नहीं है, यह कथन किसका हो जाएगा? लॉर्ड ब्राइस का हो जाएगा। किसका? लॉर्ड ब्राइस जी का हो जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, यदि न्याय का दीप अंधेरे से में बुझ जाए तो वह अंधेरा कितना होगा? वह अंधेरा कितना होगा, ये कैसा रखा है? यदि न्यायालय का दीप अंधेरे में बुझ जाए तो वह अंधेरा कितना होगा, इसकी कल्पना नहीं की जा सकती, यह कथन किसका है? अच्छा पूरा पढ़िएगा। यदि न्यायालय का दीप अंधेरे में डूब जाए तो वह अंधेरा कितना होगा, इसकी कल्पना नहीं की जा सकती, यह कथन किसका है? तो ये भी कथन किसका है? लॉर्ड ब्राइस का है। किसका? लॉर्ड ब्राइस का हो जाता है। आगे देखते हैं, भारत के सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के अतिरिक्त किसी अन्य न्यायाधीश हो सकते हैं। कितने अन्य न्यायाधीश और हो सकते हैं? मुख्य सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के अतिरिक्त कितने अन्य न्यायाधीश हो सकते हैं? तो वह कितने हो सकते हैं भाई? तीस न्यायाधीश हो सकते हैं अन्य, सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश को छोड़कर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट रखा है तुम्हारा, तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है? जो तदर्थ न्यायाधीश होते हैं उनकी नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। आगे बढ़ते हैं, तदर्थ न्यायाधीश किस न्यायालय में नियुक्त किए जाते हैं? जो तदर्थ न्यायाधीश होते हैं उन्हें किस न्यायालय में नियुक्त किया जाता है? तो सर्वोच्च न्यायालय में नियुक्त किया जाता है। ठीक है, आगे देखिएगा, उच्च न्यायालय के यहाँ पर हम बात करने वाले हैं। किसकी? उच्च न्यायालय की बात करने वाले हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन देखा है कि वास्तविकता में राज्य का कार्यपालिका अध्यक्ष है। तो वास्तविकता में वास्तविकता में जो राज्य की कार्यपालिका अध्यक्ष होता है वह कौन होता है? तो वह होता है मुख्यमंत्री, राष्ट्रपति, राज्यपाल या फिर प्रधानमंत्री। तो यहां पर कौन हो जाएंगे भाई? यहां पर होते हैं मुख्यमंत्री। कौन हो जाएंगे? मुख्यमंत्री हो जाएंगे। तो वास्तविकता में राज्य की कार्यपालिका की बात हो रही है तो होंगे कौन?
कौन होंगे भाई? मुख्यमंत्री होंगे। आगे बढ़ते हैं, राज्य कार्यपालिका का नाम मात्र का अध्यक्ष है। राज्य के कार्यपालिका का नाम मात्र का अध्यक्ष कौन होता है भाई? मुख्यमंत्री, राष्ट्रपति, राज्यपाल या फिर प्रधानमंत्री। तो वह कौन होगा? राज्यपाल हो जाएगा। सिर्फ कार्य मात्र का, नाम मात्र का, सॉरी नाम मात्र का होता है, ठीक है, कौन? राज्यपाल। आगे देखते हैं, बिना विधानमंडल का सदस्य हुए, बिना विधानमंडल का सदस्य हुए कोई व्यक्ति अपनी नियुक्ति के पश्चात अधिकतम कितने समय तक मंत्रिपरिषद में रह सकता है? बिना विधानमंडल का सदस्य हुए, बिना विधानमंडल का सदस्य हुए कोई व्यक्ति अपनी नियुक्ति के पश्चात अधिकतम कितने समय तक मंत्रिपरिषद में रह सकता है? चार माह, छह माह, नौ माह या फिर तीन माह। तो यहां पर कौन सा राइट हो जाएगा भाई? छह माह तक रह सकता है। एक बार फिर देखिएगा, बिना बिना विधानमंडल का सदस्य हुए कोई व्यक्ति अपनी नियुक्ति के पश्चात अधिकतम कितने समय तक मंत्रिपरिषद में रह सकता है? तो छह माह तक रह सकता है, वरना छह महीने के अंदर किसी ना किसी का उसे सदस्य बनना पड़ेगा। आगे देखते हैं, यहां देखा है उच्च न्यायालय में मुख्य न्यायाधीश तथा अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है? तो उच्च न्यायालय में मुख्य न्यायाधीश व अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति, सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश, मुख्यमंत्री या फिर राज्यपाल। तो यहां पर कौन हो जाएंगे भाई? राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। आगे बढ़ते हैं, उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की सेवानिवृत्ति की आयु क्या है? जो उच्च न्यायालय होता है उसके न्यायाधीश की जो सेवानिवृत्ति की आयु होती है वह होती है बाईस, सॉरी कितनी होती है? बासठ वर्ष होती है। और सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की कितनी होती है? पैंसठ होती है। तो इनकी याद कर लेना बस कि उच्च न्यायालय के जो उच्च न्यायालय के न्यायाधीश जो होते हैं, उच्च न्यायालय के मुख्य नहीं सिर्फ न्यायाधीश, उच्च न्यायालय के जो न्यायाधीश होते हैं उनकी सेवानिवृत्ति की आयु होती है बासठ वर्ष होती है। ध्यान रखना, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, लोग कंफ्यूज यही होते हैं, बाकी सब में पैंसठ चल जाएगा मगर यहां पैंसठ नहीं चलने वाला है। आगे बढ़ते हैं, उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाया जा सकता है किसके द्वारा? उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाया जा सकता है मुख्य न्यायाधीश द्वारा, संसद के दोनों सदनों द्वारा, राज्यपाल द्वारा या फिर राज्य के मुख्यमंत्री के द्वारा। तो यहां पर कौन सा हो जाएगा बिल्कुल राइट आंसर अपना? तो बिल्कुल सही। तो किसका गया? उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाया जा सकता है किसके द्वारा? संसद के दोनों सदनों के द्वारा हटाया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा। यहां देखा है उच्च न्यायालयों के वेतन तथा भत्ते किस प्रकार भारित हैं। तो उच्च न्यायालय के जो वेतन तथा भत्ते किस प्रकार से भारित होते हैं यहां पर देखना है। तो पहला देखा है सर्वोच्च न्यायालय पर, राज्य सरकार पर या फिर राज्य के सचित निधि पर, या हो जाएगा तुम्हारा राष्ट्रपति पर। तो उच्च न्यायालय के वेतन तथा भत्ते किस पर आधारित होते हैं भाई?
तो वह होते हैं राज्य के संचित निधि पर। किसके? राज्य के संचित निधि पर भत्ते, वेतन तथा भत्ते निर्धारित किए जाते हैं। अब बढ़ते हैं निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तरों की ओर, ठीक है। तो बात करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन दे रखा है, निम्न मंत्रिमंडल अपने कार्यों के लिए किसके प्रति उत्तरदायी होती है? तो राज्य सॉरी राज्य मंत्री परिषद जो होती है, राज्य मंत्री परिषद अपने कार्यों के लिए किसके प्रति उत्तरदायी होती है? तो वह विधानसभा के प्रति उत्तरदायी होती है। ध्यान रखना, राज्य मंत्री परिषद की बात कर रहा है, राज्य मंत्री परिषद जो होती है कार्य के लिए किसके प्रति उत्तरदायी होती है? विधानसभा के प्रति उत्तरदायी होती है। आगे देखते हैं मुख्यमंत्री किसके प्रति उत्तरदायी होता है? जो मुख्यमंत्री होता है वह किसके प्रति उत्तरदायी होता है? तो यह होता है विधानसभा के प्रति उत्तरदायी होता है, ठीक है। आगे देखते हैं राज्य का उच्च न्यायालय कहाँ स्थित है? राज्य का जो उच्च न्यायालय हो जाता है वह कहाँ स्थित है भाई? यूपी की बात करते हैं तो इलाहाबाद प्रयागराज में स्थित हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, राज्यपाल न्यायाधीश की नियुक्ति किसके परामर्श से करता है? तो राज्यपाल जो होता है न्यायाधीश की नियुक्ति किसके परामर्श से करता है? तो उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के परामर्श से करता है। आगे देखते हैं, राज्यपाल केवल संवैधानिक प्रधान है जिसके पास वास्तविक प्रशासन में हस्तक्षेप करने की कोई कोशिश नहीं है। यह कथन किसका है? आपको बताना है कि राज्यपाल केवल संवैधानिक प्रधान है जिसके पास वास्तविक प्रशासन में हस्ताक्षर करने की कोई शक्ति नहीं है। यह कथन किसका हो जाता है? तो हो जाता है श्री टी टी कृष्णामाचारी का। किसका? श्री टी टी कृष्णामाचारी जी का हो जाता है राइट आंसर। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है तुम्हारा कि राज्यपाल मंत्रिमंडल का सूझबूझ वाला परामर्शदाता है। राज्यपाल जो है वो मंत्रिमंडल का सूझबूझ वाला परामर्शदाता है जो राज्य की शासन सॉरी राज्य की अशांत राजनीति में शांत पर अशांत वातावरण पैदा कर सकता है। यह कथन किसका है आपको बताना है। तो राज्यपाल मंत्रिमंडल की सूझबूझ सूझबूझ वाला परामर्शदाता है जो राज्य की अशांत राजनीति में शांत वातावरण पैदा कर सकता है। यह कथन किसका है? तो यह हो जाता है कौन? एम बी पायली का। किसका? एम बी पायली जी का यह कथन हो जाता है। वेरी इंपॉर्टेंट कथन है और एग्जाम में पूछे हुए क्वेश्चन अपने हो जाते हैं। अब देखेंगे यूनिट नंबर जो हो जाती है लास्ट वो अपनी हो जाती है एट यूनिट, ठीक है। तो एट यूनिट को फटाफट हम यहां पर कवर करते हैं, थोड़ा सा रेस्ट ले लेते हैं ना, उसके बाद बढ़ते हैं आगे की ओर। बिल्कुल, तो फर्स्ट क्वेश्चन को देखना है अभी। फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर यहां पर क्या रहने वाला है? देखा, समवर्ती सूची में सम्मिलित विषयों पर आधारित क्षेत्राधिकार है, तो किसका है? केंद्र सरकार का है, राज्य सरकार का है, दोनों का है, इनमें से कोई नहीं है। तो समवर्ती सूची की बात हो रही है, समवर्ती सूची में सम्मिलित विषयों पर हस्ता जो विकास जो किसका क्षेत्र अधिकार होता है, तो समवर्ती सूची में टोटल विषय कितने होते हैं? 47 होते हैं। देखा इन पर अधिकार किसका होता है?
तो भाई केंद्र सरकार और राज्य सरकार दोनों का होता है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, चुनाव आयोग की स्थापना किस अनुच्छेद के आधार पर की गई? जो चुनाव आयोग की स्थापना की गई थी वो किस अनुच्छेद के आधार पर की गई थी? आपको बताना है 325 या फिर 110 या फिर 324। चुनाव आयोग की स्थापना किस अनुच्छेद के आधार पर की गई थी? तो वह की गई थी अनुच्छेद 324 के अनुसार। किसके? अनुच्छेद 324 के अनुसार की गई थी चुनाव आयोग की स्थापना। आगे बढ़ते हैं, राजनीतिक दलों को मान्यता प्रदान करते हैं। जो राजनीतिक दल होते हैं उन्हें मान्यता प्रदान कौन करते हैं? राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, चुनाव आयोग या फिर न्यायालय। तो यहां पर कौन सा बिल्कुल राइट हो जाएगा? तो रा, जो राजनीतिक दलों हैं उनको मान्यता कौन प्रदान कराएगा? भाई चुनाव आयोग कराएगा। कौन कराएगा भाई? चुनाव आयोग कराएगा। आगे बढ़ते हैं, राष्ट्रीय मतदाता जागरूकता दिवस कब मनाया जाता है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भाई। तो कह रहा है राष्ट्रीय मतदाता जागरूकता दिवस किस वर्ष किस आ, किस सॉरी कब मनाया जाता है? तो वो हो जाता है छब्बीस जनवरी, पच्चीस जनवरी, पंद्रह अगस्त या फिर दो अक्टूबर। तो यहां पर राइट आंसर क्या हो जाएगा भाई? बिल्कुल सही है, 25 जनवरी यहां पर बिल्कुल राइट हो जाएगा। राष्ट्रीय मतदाता जागरूकता दिवस जो मनाया जाता है वो 25 जनवरी को मनाया जाता है। आगे देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है तुम्हारा, उन्नीस सौ नवासी से इकसठवें संविधान, उन्नीस सौ नवासी में इकसठवें संविधान संशोधन द्वारा वयस्कता की आयु किस आयु की जो सीमा है वो निर्धारित की गई थी? कौन है? वयस्कता। अच्छा, वयस्कता की आयु सीमा निर्धारित की गई थी, कितनी की गई थी? 15 वर्ष, 21 वर्ष, 18 वर्ष या फिर हो जाएगा 25 वर्ष। तो वयस्कता मतलब कौन हो गई यहां पर? व्यवहारिक मतलब स्त्री की बात हो रही है ना, लड़की की बात हो रही है, तो वहां पर जो वयस्कता हो जाएगी उसकी उम्र की गई थी 18 तथा वयस्क की उम्र की गई थी 21 वर्ष। ठीक है, आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। देखो दे रखा है तुम्हारा, आदिवासी समुदाय को अपनी भाषा एवं संस्कृति की सुरक्षित रख सुरक्षित रखने का अधिकार किस अनुच्छेद में दिया गया है? जो आदिवासी होते हैं उन्हें अपनी भाषा तथा संस्कृति सुरक्षित रखने का अधिकार किस अनुच्छेद के अंतर्गत दिया गया है? आपको बताना है अनुच्छेद 29 या फिर 25, 45 या फिर 11। तो यहां पर कौन सा बिल्कुल राइट हो जाएगा? तो अनुच्छेद 29 के अंतर्गत दिया गया है क्या? भाषा और संस्कृति को सुरक्षित रखने का अधिकार किन के लिए? आदिवासी समुदायों के लिए। आगे बढ़ते हैं, आदिवासी बहुल राज्य है। आदिवासी जो बहुल राज्य है वो कौन सा हो जाता है? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, पंजाब या फिर केरल। तो आदिवासी बहुल राज्य कौन सा हो जाएगा? तो वो अपना हो जाएगा मध्य प्रदेश, क्योंकि मध्य प्रदेश में क्या है? सबसे ज्यादा वन है। ठीक है, सबसे ज्यादा वन कहां पर है? मध्य प्रदेश के अंदर है। तो बात करते हैं निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर देना है। फर्स्ट दे रखा है, भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो भारत के जो मुख्य चुनाव की नियुक्ति की जाती है वह है राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। आगे देखते हैं, केंद्र व राज्यों के मध्य वित्तीय संबंधों का निर्धारण किसके द्वारा किया जाता है? तो केंद्र तथा राज्यों के मध्य वित्तीय संबंधों का जो निर्धारण होता है वह किसके द्वारा होता है? वित्त आयोग के द्वारा किया जाता है। तो इस प्रकार से यहाँ पर हमारे पॉलिटिकल साइंस के सारे के सारे क्वेश्चन कवर हो जाते हैं। हमने आठों के आठों यूनिटों को बहुत अच्छी प्रकार से डिस्कस किया, एमसी क्वेश्चन बहुत ही अच्छी प्रकार से हमने डिस्कस किए। मेरा मानना है कि आपके लिए देखते ही देखते सारे के सारे क्वेश्चन याद हो गए होंगे। मेरा मानना है 77% तो आपके यहाँ पर हो गए होंगे। जो बच जाते हैं अपने कितने, 77 को लिखा लेना, ठीक है। बाकी तो बात करते हैं यहाँ पर बाकी जो बच जाते हैं वो क्या हो जाते हैं, आपको याद करना है, एक दो बार इनको याद कर लेना, आपके सारे के सारे क्या होंगे, 100% याद हो जाएंगे। एग्जाम देने से पहले एक बार याद, एक बार इन वीडियो को दोनों को देख लेना 2 घंटे पहले, ठीक है। एग्जाम में जाने से पहले 2 घंटे पहले क्या है, दोनों वीडियो को देख लेना है और एग्जाम देने चला जाना है, ठीक है। यहाँ पर आपको सिर्फ देखने से ही आप कितना कर जाओगे, कम से कम एट्टी एट्टी या फिर एट्टी प्लस यहाँ पर आराम से कर जाओगे देखते ही देखते, ठीक है। तो बिल्कुल लाइक करना, शेयर करना, चैनल को देना सब्सक्राइब। तो फ्रेंड जय हिंद, जय भारत।